करता हूँ आपकी सेवा में। अच्छा लगे तो आशीर्वाद दीजिएगा।
जी स्वागत।
कि रोटी रोटी से शुरू है और रोटी पर ही खत्म करूंगा, और रोटी खाने का समय भी हो रहा है, भूख भी लग रही है थोड़ी थोड़ी।
<laughs> और याद दिला दिए।
कि रोटी चाहे पतली सी होवे होवे चाहे मोटी। पहली पंक्ति कहां समाप्त हुई? मोटी पर। पीछे वाले अब गणित लगा रहे कि रोटी चाहे पतली सी होवे होवे चाहे मोटी, मोटी को भी खाता है भूखा थका आदमी।
हम्म।
आदमी में आती जाती रात दिन ही कमी, कमी है कि और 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 होवे पैसा, पैसे से ले लूं एक वायुयान जैसा, वायुयान जैसे मैं रात दिन घूमूं घूमूं होटलों में और बोतलों को चूमूं चूमूं झूमूं नाचूं गाऊं ताता ताता थैया, थैया के लिए कुछ और हो रुपैया, रुपये के भरे हो मैं बक्से गरम से, बक्से गरम से हो बिगड़े करम से, बिगड़े करम से ही चूम लूं मैं चोटी, चोटी पे भी तो खाएगा वही चार,
वाह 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 वाह। रोटी। वाह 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 वाह, अद्भुत,
चोटी पे भी तो खाएगा वही चार रोटी, चोटी पे भी तो खाएगा वही चार रोटी।
बहुत खूब। रोटी। हम्म।
एक दो छंद आपको आनंद के सुनाता हूं। ये छंद दिल्ली में नहीं लिखे थे मैंने, ये मैंने बिहार में लिखे थे।
अच्छा।
वो बिहार के एक बच्चे से पूछा अध्यापक ने कि बेटा ये बता कि मैं मुख्यमंत्री बनने के लिए, मंत्री बनने के लिए, एमपी बनने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए। अब बच्चे ने वो बिहार का परिदृश्य देखा था, कंप्यूटर युग का बच्चा था। कंप्यूटर युग के बच्चे बड़े अद्भुत जवाब देते हैं बहन जी। वो एक लड़की ने पिताजी से कहा कि डैडी एक लड़के से शादी करना चाहती हूँ। तो पिताजी ने कहा बेटा कहाँ रहता है? कि डैडी न्यूयॉर्क में रहता है।
हम्म।
पिताजी ने पूछा बेटा कहाँ मिला? तो बताया बेटी ने डैडी फेसबुक पर मिला,
<laughs> वाह,
व्हाट्सएप पर बात हुई, ट्विटर पर प्यार हो गया।
सही बात है। हाँ।
पिताजी दिल्ली के समझदार अनुभवी आदमी थे, समझ गए लड़की गलत ट्रैक पर जा रही है, तो उसी भाषा में समझाया उसे, बेटा ऐसा कर, टेलीग्राम पर सगाई कर ले,
हम्म। <laughs>
इंस्टाग्राम पर शादी कर ले,
वाह।
फ्लिपकार्ट से बच्चे मंगा ले,
हम्म। बहुत अच्छा। वाह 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 वाह।
गूगल से डाउनलोड कर ले।
हाँ।
और तालियां जिन्होंने अब तक नहीं बजाई सुनकर अगली बात पर बजा देना। बोले गूगल से डाउनलोड कर ले और पति फिर भी समझ में नहीं आए तो साले को OLX पर बेच देना।
<laughs> वाह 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 वाह।
बहुत खूब, धुआं कट गया।
तो मामला नेट के युग में यहां तक पहुंच गया।
हम्म।
तो उस बच्चे से जब पूछा तो देखिए बच्चे, मैं बता रहा हूं बच्चे विलक्षण हैं। अब ये बच्चे ऐसे ऐसे जवाब देते हैं आप सोच नहीं सकते। वो फरीदाबाद में मेरे एक मित्र पुलिस में बड़े अधिकारी हैं, उनके लड़के का रिजल्ट आने वाला था। तो उन्होंने कहा बेटे तू इस साल पास होगा, मुझे भरोसा नहीं है, और सबके सामने फेल का रिजल्ट बताकर मेरी नाक मत कटवाना, रिजल्ट इशारे में बताना। तो लड़के ने पूछा पिताजी से, डैडी कैसा इशारा?
हम्म।
तो उन्होंने समझाया देख एक विषय में फेल हो जाए तो कहना डैडी जय श्री राम, राम जी एक थे। दो विषय में फेल हो जाए तो कहना डैडी राधा कृष्णा, दो थे।
वाह,
तीन विषय में फेल हो जाए तो कहना डैडी ब्रह्मा विष्णु महेश।
तीन थे।
समझ गया लड़का? बोला समझ गया। अगले दिन रिजल्ट लेकर आया, पिताजी ने पूछा बेटे क्या रहा तेरे रिजल्ट का? बोला डैडी सांचे दरबार
की जय। <laughs> वाह भाई वाह भाई वाह वाह, जय हो जाएगी।
तो तालियां एक बार मिलकर बजा दीजिए, मुझे सांचे दरबार की जय करनी। और ये सच है डॉक्टर साहब, ऐसे ऐसे अद्भुत जवाब देते हैं।
जी।
मैं तो पढ़ाता हूं कॉलेज में, वो एक लड़के से पूछा किसी ने, बेटे क्लास में क्या चल रहा है?
हम्म।
बोला सर राम जी की स्टोरी चल रही है।
हम्म।
हिंदी अकादमी का प्रोग्राम है गर्ग साहब, राम जी की स्टोरी चल रही है। जब ये सुना तो मेरी उत्सुकता बढ़ी, राम जी की स्टोरी। देखिए उसकी भाव बिल्कुल ठीक है पर भाषा ने आनंद कर दिया। बोला राम जी की स्टोरी चल रही है। मैंने पूछा कुछ समझ में आई? तो अगले ने तुरंत बताई।
हम्म।
बोला एक बार दशरथ नाम के किंग थे,
<laughs> इंग्लिश।
उनकी तीन क्वींस थी,
बहुत खूब।
जिनमें से एक के सन का नाम राम था।
हम्म।
एक बार राम ने जनक की वार्निंग सुनकर शिवजी का धनुष ब्रेक कर दिया,
हम्म।
जिसकी वजह से उनकी एंगेजमेंट सीता जी के साथ हो गई। फिर वो अपनी पत्नी को साथ लेकर फॉरेस्ट में पिकनिक मनाने के लिए निकल गए।
<laughs> पिकनिक मनाने।
वनवास नहीं पता उसे जी,
हाँ।
और चले नहीं गए, निकल गए।
हम्म।
बोले वो अपनी पत्नी को साथ लेकर फॉरेस्ट में पिकनिक मनाने के लिए निकल गए। वहां ना रावण ने 420 करके उनकी वाइफ को किडनैप कर लिया।
हम्म।
और अंतिम वाक्य पर तो मैंने ही उसके लिए तालियां बजा दी थी, आप तो बजा ही देंगे। बोले वहां ना रावण ने 420 करके उनकी वाइफ को किडनैप कर लिया, फिर ना राम जी को टेंशन हो गई और उन्होंने रावण का मर्डर कर दिया।
मर्डर कर दिया। वाह भाई वाह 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 वाह।
स्थिति यह हो गई कि बच्चे वध और मर्डर का अंतर भूल गए। तो अच्छा कोई नहीं, ये निर्दोष जी की डिमांड नहीं आ रही थी, मेरी भी आ रही है।
लो। श्रोता श्रो, श्रोता लेके आए हैं अपने साथ में। <laughs> चार श्रोता।
ये एक विशेष बता रही है, मेरी प्यारी छोटी बहन है, वो अभी पिछले दिनों रोहतक के पास एक गांव में दंगल हुआ, एक पहलवान ने ओपन चैलेंज कर दिया, बोला इस गांव में मेरी टक्कर का कोई भी पहलवान हो तो कुश्ती में लड़कर मुझे हरा कर दिखाए।
छोटी बहन है।
अगले का डील डॉल खली बली जैसा देखकर ही कोई लड़ने को तैयार नहीं। तभी चार लड़के इकट्ठे हुए, बोले भैया वो जो गांव के सबसे बुजुर्ग आदमी हैं, अनुभवी, हमारे सुरेंद्र शर्मा जी जैसे जीवन का गाढ़ा अनुभव लिए हुए अस्सी साल का, उनसे इलाज पूछो। सेठ जी के पास गए, वो बोले इमरजेंसी कंडीशन है, खुद चल के इलाज करूंगा। अखाड़े में आए पहलवान से बोले मैं लड़ूंगा तेरे साथ कुश्ती। लड़कों ने माथा पकड़ लिया। चाचा अपनी उम्र देखो, बयासी साल की, कद देखो पांच फुट दो इंच का। सेठ जी बोले चिंता मत करो, जिंदगी भर ऐसे ही निपटाएं, अभी निपटाता हूं इसको। गर्ग साहब आपके गोत्र की बता रहा हूं मैं, अग्रवाल साहब थे सेठ जी। जैसे ही पहलवान ने दाव मारने के लिए उन्हें कंधे पर लिया, सेठ जी ने हाथ उसकी गर्दन में फंसा दिया, कान के पास मुंह लाकर बोले चित्त हो जा, दस लाख रुपए दूंगा। ये कम तालियां बजाई हैं आपने, ये असली देशभक्ति है, शहनाज हिंदुस्तानी वाली देशभक्ति है। लड़ाई नहीं, झगड़ा नहीं, कोर्ट नहीं, कचहरी नहीं, थाना नहीं, मुकदमा नहीं, फैसला गांव के हक में करवाने। सेठ जी बोले चित्त हो जा, दस लाख रुपए दूंगा। पहलवान ने तिरछी नजर करके देखा उनकी तरफ, तो एक बात और बोल दी, साले सौ कुश्ती लड़के भी दस लाख नहीं कमा सकता जिंदगी।
हम्म।
भाई ने पूरी गांव की तरफ से गाली भी दे दी, समझा भी दिया। पहलवान की समझ में एक सेकंड में बात आ गई। सेठ जी को घेरने के चक्कर में ऐसे गिरा, खुद ही चारों खाने चित्त हो गया। अगले दिन सुबह पहुंच गया उनकी दुकान पर, बोले लाओ दस लाख रुपए। लाला जी ने मुंह फेर लिया दूसरी तरफ, बोले किस बात के? अब आशीर्वाद चाहिए आपका। बोले किस बात के? पहलवान बोला जी आपने कल अखाड़े में वादा करा था। सेठ जी बोले वो तो अखाड़ा था, तू अपना दाव मार रहा था, मैंने अपना दाव मार दिया।
वाह भाई वाह वाह, <laughs> लग गया दांव। <laughs> बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा जी।
तालियां एक बार जोरदार बजाइए, मैं सुनाता हूं आपको। और जितना समय इसमें लगाया उतना समय वो छंद काट दिए, कविता सुनिएगा।
हम्म।
एक कविता सुनाता हूं। कोरोना काल में मैंने सत्तर अस्सी कविताएं लिखी, लेकिन ये कविता मुझे बहुत मेरे मन के पास है, मैं आपको सुनाता हूं, सुनिएगा। और एक अलग रंग की कविता, मंच का आशीर्वाद चाहूंगा आदरणीय मंगल जी का, बहन जी का, सुनिएगा।
हम्म। जी स्वागत।
कोयल का रंग होता है काला,
अरे वाह वाह वाह, बढ़िया।
बहुत ध्यान से सुनिएगा, मेरे मन की कविता है, मैं जानता हूं मैं किन लोगों के बीच हूं और कौन लोग यहां बैठे हैं। कोयल का रंग होता है काला, लेकिन उसका स्वर होता है सबसे निराला। सहम जाना जरा सी आहट पर होता है हिरन का स्वभाव, लेकिन नहीं होता उसकी गति का कोई भी जवाब।
हम्म।
अगली दो पंक्तियों पर आशीर्वाद चाहिए आपका। लेकिन नहीं होता उसकी गति का कोई भी जवाब। एक बात समझनी पड़ेगी गौर से, बेशक पैर कुरूप हैं, लेकिन नाचना तो सीखना ही पड़ेगा मोर से।
मोर से। वाह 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 वाह, बहुत खूब बहुत खूब।
आशीर्वाद और ज्यादा बढ़ाइएगा अगली पंक्तियों पर। अलका जी, एक बात समझनी पड़ेगी गौर से, बेशक पैर कुरूप हैं, लेकिन नाचना तो सीखना ही पड़ेगा मोर से। नहीं होता किसी बया के पास किसी गिद्ध से लड़ने का हौसला, लेकिन कभी नहीं बना सकता कोई गिद्ध बया जैसा महीन घोंसला।
घोंसला, बहुत अच्छा, वाह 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 वाह
कविता यहां से शुरू होती है दोस्तों। अब मन चाहूंगा आपका, लेकिन कभी नहीं बना सकता कोई गिद्ध बया जैसा महीन घोंसला।
जी।
इसलिए कभी भी कोयल को ना देना उसके रूप पर ताना, बया से ना कहना क्या आता है तुझे कोयल जैसा गाना, मोर से ना कहना बया जैसा घोंसला बनाओ, और ना कहना गिद्ध से मोर की तरह नाच कर दिखाओ।
हम्म, क्या बात है, क्या बात है, वाह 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 वाह।
और ना कहना गिद्ध से मोर की तरह नाच कर दिखाओ।
नाच कर
विशेष विशेषता जो है एक के पास, वही तो बनाती है उसे दूसरों से खास।
सिखा,
तालियां कम हैं आपकी, तालियां मैं बहुत जानता हूं बजवानी, लेकिन एक अच्छी कविता सुनाने का मन हो गया तो हक बनता है मेरा आपके ऊपर।
बहुत ही अच्छा है, वाह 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 प्रवीण, वाह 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 वाह, बहुत खूब,
विशेष विशेषता जो है एक के पास, वही तो बनाती है उसे दूसरों से खास। जिस गुण के कारण मिली उसे पहचान, यदि वही गुण खो जाएगा तो इस बदलाव में उसके शरीर का हो या ना हो, लेकिन उसकी आत्मा का नाश अवश्य हो जाएगा।
अवश्य हो जाएगा। बहुत अच्छी कविता है, वाह वाह।
उसकी आत्मा का नाश अवश्य हो जाएगा। अंतिम दो पंक्ति इस कविता की सुनिएगा और आशीर्वाद दीजिएगा। उसकी आत्मा का नाश अवश्य हो जाएगा। इसलिए इस प्रकृति में जब भी जिसका भी थामो हाथ, उसे स्वीकार करो उसके मूल स्वभाव के साथ।
स्वरूप के साथ,
उसे स्वीकार करो उसके मूल स्वभाव के साथ, उसे स्वीकार करो उसके मूल स्वभाव के साथ।
बहुत अच्छी है। वाह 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 वाह। साथ। वाह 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 वाह।
एक छोटी सी रचना आपको और सुना देता हूं, बड़े लोगों को हमें सुनना है। कोई कोई रचना ऐसी होती है, भट्ट साहब आगे से पीछे तक तमाम मेरे परिवार के लोग बैठे हैं। ऋषि भाई ने बहुत मन से इतने महत्वपूर्ण लोगों को ये माला बनाई और आपको लगा होगा कि इसकी महक आप सबके हृदय के अंदर अभी भी गंधायित हो रही है, उसकी सुगंध आप तक पहुंच रही है। कोई कोई रचना ऐसी होती है कि रचनाकार को नहीं पता होता कि उसको कैसे पंख लग जाएंगे।
हम्म।
एक गजल के दो तीन शेर मैंने कहे थे और फिर सात आठ वर्ष बाद वो गजल पूरी हुई, मैंने अचानक ऐसे ही सुनाई और वो मुरारी बापू ने भी कोट की, बहुत सारे लोग, आशुतोष राणा भी उसे कोट करने लगे, अमिताभ बच्चन साहब ने ट्वीट किया।
बहुत सुंदर।
उसके मैं पांच सात शेर आपको सुना देता हूं और मेरे काव्य पाठ का विराम बस यही मान लीजिएगा। आज बड़े लोग बैठे हैं, आदरणीय सुरेंद्र जी हम सबके एक ऐसे प्रेरणा पुंज हैं।
हम्म, बहुत अच्छे हैं।
मैं कई बार कहता हूं कि यदि आपको इंसान के रूप में कोई चलता फिरता मसीहा देखना हो तो आप सुरेंद्र शर्मा जी को देख लीजिएगा। मैं सच बता रहा हूं आपको, मैं उनके बारे में व्याख्या करूं, वो केवल एक उनकी जिंदगी का सूत्र है। वो कहते हैं कि दुख अपने पास रखिए और खुशियां बांटिए, आंसू अपने पास रखिए और मुस्कान बांटिए। आप सोचिएगा, यदि आज छिहत्तर वर्ष की उम्र में कौन बनेगा करोड़पति की हॉट सीट पर बैठकर अमिताभ बच्चन काम करते हैं, तो किसी दौलत के लिए काम करते हैं वो ना। अब और दस बीस लाख करोड़ दो करोड़ आ जाएंगे, क्या होगा? किसी शोहरत के लिए काम करते हैं गर्ग साहब? वो भी नहीं। शोहरत के भी सारे पैमाने टूट गए। आज सुरेंद्र जी यहां बैठे हैं एक कम अस्सी की उम्र में, कौन सा शोहरत का पैमाना है? लेकिन एक चीज है जो उन्हें यहां बिठाए हुए है, एक चीज है जो मंगल जी को यहां बिठाए हुए है। बस वहीं से ही शुरू करता हूं, मेरे होकर सुन लीजिएगा। बहुत आप लोगों की मोहब्बतें मेरे खाते में दर्ज हैं, उन मोहब्बतों के नाम कैसे कह दूं कि थक गया हूं मैं।
जी। बहुत।
आशीर्वाद चाहूंगा, आलोक भाई ने बहुत शानदार शेर सुनाए हैं। कैसे कह दूं कि थक गया हूं मैं, कैसे कह दूं, कैसे कह दूं कि थक गया हूं मैं, जाने किस किस का हौसला हूं।
हौसला हूँ मैं। वाह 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 वाह।
तालियां कम ना कीजिएगा। मैंने कहा मैं हास्य व्यंग सुनाऊं तो बहुत देर तक आपको हंसा दूंगा, केवल मेरे साथ रहिएगा। कैसे कह दूं कि थक गया हूं मैं, कैसे कह दूं कि थक गया हूं मैं। जाने मुझे मुझे इस इस गज़ल के कितने मोटिवेशनल लेक्चरर्स के वो आ जाते हैं। कभी ये केजरीवाल जी के फोटो के साथ लगा मुझे भेजते हैं लोग। अभी राहुल गांधी के परिचय में कोई चेन्नई में इन पंक्तियों को पढ़ रहा था, कोई मोदी जी के लिए भेज देता है। पॉलिटिकल मतलब नहीं है, जहां जो भी कर्म कर रहा है ये पंक्तियां लोग उसके लिए कह देते हैं कि कैसे कह दूं, कैसे कह दूं कि थक गया हूं मैं। जाने किस किस का, जाने किस किस का, जाने किस किस का हौसला हूं मैं।
हौसला।
और शेर सुनिएगा दोस्तों, आपके आसपास के कुछ चेहरे आपको नजर आ जाएंगे। मैं समर्पित करता हूं भाई साहब, भेंट करता हूं।
हम्म।
जाने किस किस का हौसला हूं मैं, दाग खुद के छिपाए फिरता है।
हम्म।
हिंदी अकादमी वालों आशीर्वाद देना दोस्तों, दिल्ली वालों।
वाह।
कैसे कह दूं कि थक गया हूं मैं, जाने किस किस का हौसला हूं मैं। दाग खुद के छिपाए फिरता है और कहता है आईना हूं मैं।
आईना हूँ मैं। अरे वाह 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 वाह। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब।
दाग खुद के छिपाए फिरता है और कहता है, मैं ध्यान चाहूंगा, दाग खुद के छिपाए फिरता है और कहता है, और कहता है आईना हूं मैं, तेरे किस काम के हैं चारागर।
वाह वाह वाह। ये तो पूरी पूरी गजल ही बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी गजल है। आईना हूँ मैं। हम्म।
यदि जीवन में एक पल को भी मोहब्बत जी हो तो ये शेर आप पहुंचा दीजिए, चाहे मां के प्रति, पिता के प्रति, किसी के भी प्रति हो। कैसे कह दूं कि थक गया हूं मैं, जाने किस किस का हौसला हूं मैं, तेरे किस काम के हैं चारागर, तेरे हर रोग की दवा हूं मैं,
दवा हूँ मैं। वाह।
तेरे हर रोग की दवा हूं मैं। हाय उस बेवफा का ये कहना, बावफा सिर्फ बावफा हूं मैं, बावफा सिर्फ बावफा हूं मैं।
बावफा हूँ मैं। बहुत खूब, वाह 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 वाह।
और ये शेर मैं आदरणीय सुरेंद्र जी को समर्पित कर रहा हूं। तालियां पूरे सदन की उठ जाएं यदि आपको लगे मैंने सही समर्पित किया है। बावफा सिर्फ बावफा हूं मैं, मुझसे गम दूर दूर रहते हैं।
दूर दूर रहे। हम्म।
आशीर्वाद चाहिए दोस्तों। मुझसे गम, मुझसे गम दूर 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 रहते हैं, जानते हैं कि कह कहां हूं मैं।
हम्म, वाह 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 वाह। एक बार पूरा सदन जोरदार तालियां बजा दे इन पंक्तियों पर।
मुझसे मुझसे गम दूर दूर रहते हैं, दूर दूर रहते हैं, दूर दूर रहते हैं।
वाह वाह वाह। जी।
मृदुल भाई दूर दूर रहते हैं, जानते हैं कि कह कहां हूं मैं। और मेरी सबसे ज्यादा पसंद का शेर सुन लीजिएगा। सामने इशारा कर दूं तो भट्ट साहब ये व्यक्ति के लिए, आप में से किसी के लिए हो जाएगा। पीछे इशारा करूं मंच के लिए हो जाएगा, और ऊपर इशारा कर दूं तो ईश्वर के लिए हो जाएगा।
कैसे कह दूं कि थक गया हूं मैं, जाने किस किस का, जाने, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, जाने किस किस का, जाने किस किस का हौसला हूं मैं, तू मेरी रूह में समाया है, तू मेरी, तू मेरी ऋषि भैया, तू मेरी रूह में समाया है, सबसे कह दे तेरा पता हूं मैं,
पता हूँ मैं। बहुत अच्छा है, वाह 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 वाह, कमाल कमाल, वाह।
सबसे कह दे, सबसे, जिसे आपने अपना मान लिया, ईश्वर को मान लिया, व्यक्ति को मान लिया, वो, वो वहां नहीं मिलेगा, वो यहां मिलेगा। तू मेरी रूह में समाया है, सबसे कह दे, सबसे कह दे तेरा पता हूं मैं। और अंतिम दो पंक्तियां, इजाजत दीजिए, विदा कीजिएगा, अच्छा लगा हो तो मोहब्बतों के साथ। सबसे कह दे, सबसे कह दे तेरा पता हूं मैं, तुझको मंजिल मुझी से मिलनी है, तेरी मंजिल का रास्ता हूं मैं,
हम्म, वाह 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 वाह, क्या आत्मविश्वास का शेर है, वाह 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 वाह, रास्ता
तेरी मंजिल का रास्ता हूं मैं, कैसे कह दूं कि थक गया हूं मैं, जाने किस किस का, जाने किस किस का, जाने किस किस का, जाने किस किस का हौसला हूं।
हौसला बहुत अच्छा है, वाह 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 वाह।
बहुत बहुत आपका धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। और लीजिए इस क्रम को आगे बढ़ाते हुए अद्भुत ऐतिहासिक kavisammelan हुआ है। मैं अभी कल्पना कर रहा था बैठा बैठा कि लाल किले में शुरू होता था रात के 10 बजे और इस kavisammelan को चलते हुए लगभग 5 घंटे हो गए हैं। तो ये मान लीजिए कि लाल किले में हम रात के 3 बजे कविता सुन रहे हैं। इस समय 10 बजे शुरू करके 5 घंटे के बाद 3 ही बजते थे, लेकिन उस समय भी वो इतनी ऊर्जा नहीं होती थी जितनी ऊर्जा के साथ आप सुन रहे हैं।
हम्म, सही बात।
और इस ऊर्जा को उत्तरोत्तर और बढ़ाने के लिए मैं,
अ, प्रवीण, एक, एक फरमाइश आ रही है बड़ी तेज कि प्रवीण जी ने सब तरह की कविताएं सुना दी, लेकिन एक हास्य कविता जिसके लिए आप जाने जाते हैं, कोई एक हास्य की कविता या कोई छंद सुना दीजिए, एक छंद हास्य का सुना दीजिए, थोड़ा खुशनुमा माहौल बन जाए। एक बार तालियां बजा दीजिए मेरी बात पर।
देखिए, उस बच्चे से पूछा, मैंने उस बच्चे को वहां छोड़ दिया था समय बचाने के लिए कि बेटे ये बता कि एमपी बनने के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए।
हाँ, हम्म, हाँ, ये ठीक है, ये छंद अच्छे हैं
तो देखिए, मैंने इसमें हिंदी अकादमी का प्रोग्राम है, इसमें हिंदी के निरर्थक शब्दों का सार्थक प्रयोग किया है और मेरी जानकारी में ये एक अलग तरह का प्रयोग है। आदरणीय सुरेंद्र जी से भी मैं बाद में जानना चाहूँगा। निरर्थक शब्दों का सार्थक प्रयोग, जो कविता के शब्द हैं ही नहीं, मैं उनको कविता में लेकर आया हूं। देखिए, बच्चे से पूछा कि एमपी बनने के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए, बच्चे ने क्या कहा।
जी।
ओ एमपी घर होना चाहे हो जाएगा वो गुरुजी, भाषणों में जीव को चलावे जो जी भट्टा।
<laughs> भट्टा।
ये शब्द सुना है आपने? हमारे पिलखवे, गाजियाबाद, मुरादाबाद सब जगह बोला जाता है, साला बहुत जीभट्टा है, इससे बात ही मत करो। जीभट्टा मतलब जो फालतू बोलता रहता है। और बस यहीं से आप ध्यान रखिएगा।
जी।
वो एमपी घर होना चाहे हो जाएगा वो गुरुजी, भाषणों में जीव को चलावे जो जी भट्टा। कभी मूछों को मरोड़े, कभी दोनों हाथ जोड़े, जरूरी लगे तो ओढ़े सिर पे दुपट्टा, जरूरी लगे तो ओढ़े सिर, ऐसे थोड़ी हास्य रस की कविता, जरूरी लगे तो ओढ़े सिर पे दुपट्टा, जरूरी लगे तो ओढ़े सिर पे दुपट्टा।
दुपट्टा, वाह वाह वाह।
ये करूंगा वो करूंगा सेवा करता मरूंगा, ओ ये करूंगा वो करूंगा सेवा करता मरूंगा, वायदों का लगवा दे पूरा पूरा चट्टा।
आहा। बट्टा चट्टा।
अगली पंक्ति सुनिएगा, अच्छी लगेगी आपको। ओ ये करूंगा वो करूंगा सेवा करता मरूंगा, वायदों का लगवा दे पूरा पूरा चट्टा। बिना कुछ करे कहे ये किया है वो किया है, थोड़ा थोड़ा हो निकम्मा पूरा हो निखट्टा, थोड़ा थोड़ा हो निकम्मा पूरा हो निखट्टा, थोड़ा थोड़ा हो निकम्मा पूरा हो निखट्टा।
खट्टा, वाह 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 वाह।
अब गुरुजी की उत्सुकता बढ़ी, भाई बच्चा तो कमाल का है, इसने जरूर पटना के आसपास का पानी पिया है।
हम्म।
तो उन्होंने पूछा उससे कि बेटा ये बता कि कोई मंत्री बनना चाहे तो उसमें क्या योग्यताएं होनी चाहिए। तो देखिए बच्चे ने क्या कहा। विशेष बात यह है कि एक भी तुकांत मैंने रिपीट नहीं किया है और आप सोच नहीं सकते कि मां सरस्वती ने क्या-क्या झोली में डाला है। ओ मंत्री घर होना चाहे हो जाएगा वो गुरुजी, देखने में देह से लगे जो हट्टा,
कट्टा।
सामले से मुखड़े पे प्यारी सी सजी हो दाढ़ी, थुल थुल काया पे हो बीस गज लट्ठा,
हाँ। <laughs> बहुत अच्छा है, वाह वाह लट्ठा।
थुल थुल काया पे हो बीस गज लट्ठा। झूठा ज्यों वकील होवे उड़ने में चील होवे, ओ झूठा ज्यों वकील होवे उड़ने में चील होवे, गिद्ध की तरह छीन मार के झपट्टा।
वाह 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 वाह।
अगली पंक्ति पर पूरे सदन का आशीर्वाद चाहिए। ओ झूठा जो वकील होवे उड़ने में चील होवे, गिद्ध की तरह छीने मार के झपट्टा, लड़ने में लठ होवे बुद्धि से अनठ होवे, चार दिन में बिठा दे भारत का,
भट्टा। वाह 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 वाह।
चार दिन में बिठा दे भारत का भट्टा, चार दिन में बिठा दे भारत का भट्टा।
बढ़िया बढ़िया। भट्टा।
तो गुरुजी की उत्सुकता और बढ़ी। और चाचा जी उन्होंने पूछा कि यार ये तो कमाल का बच्चा, तो बेटा ये बता मुख्यमंत्री बनने के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए। तो देखिए क्या बताया उसने। हाँ हाँ, सुरेंद्र जी घबरा रहे हैं, मैंने तो बता दिया कि मैं तो बिहार की बात कर रहा हूं।
घबरा रहे हैं। हम्म,
ओ सीएम जो होना चाहे हो जाएगा वो गुरुजी नोटों का भरा हो जिसके पास पूरा कट्टा।
कट्टा।
एक भी तुकांत रिपीट नहीं है सर। ओ सीएम जो होना चाहे हो जाएगा वो गुरुजी नोटों का भरा हो जिसके पास पूरा कट्टा। जो बिकाऊ एमएलए की बोलियां लगाए रोज पार्टी खरीदने का खेल खूब सट्टा।
कट्टा।
जिनके पैरों को रात दिन पूजता रहा हो, ओ जिनके पैरों को रात दिन पूजता रहा हो, मौका मिलते ही उनका भी तोड़े गट्टा।
गट्टा। बहुत अच्छा शब्द लाया है, वाह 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 वाह, सही बात है।
बजा दो तो इस पे कौन सी जीएसटी लग गई है। और अगली पंक्ति आपको उत्तर प्रदेश के 10 साल पीछे का समय याद आ जाएगा।
हम्म।
मौका मिलते ही उनका भी तोड़े गट्टा। बाप सत्तासीन होवे बेटा बुद्धिहीन होवे तो उल्लू की जगह बैठेगा उल्लू का।
<laughs> पट्टा। वाह भाई वाह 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 वाह।
देखिए साहब, गाली के रूप में प्रयोग नहीं है, मैंने व्यंग में पीएचडी की है, बड़े लोगों के चरणों में बैठा हूं। बाप सत्तासीन होवे बेटा बुद्धिहीन होवे तो उल्लू की जगह बैठेगा उल्लू का साहबजादा।
हम्म। साहबजादा।
अंतिम छंद सुनिए। तो उन्होंने कहा यार कमाल है। तो उन्होंने कहा पीएम बनने के लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए? बच्चे ने कहा सुनिए, ओ पीएम जो होना चाहे हो जाएगा वो गुरुजी, ऊंची ऊंची छोड़कर नाटे जो न कट्टा, गिरगिट की तरह से रंग को बदलता हो, मिश्री सा मीठा हो वह इमली सा,
खट्टा।
साथियों को साथ लेके यहां वहां घूमता हो, साथियों को साथ लेके दुनिया जो घूमता हो, सारी दुनिया में करे सैर वे सपट्टा, चटनी का धनिया या पुदीना समझ कर जनता को पीस दे जो लेके सिल बट्टा, जनता को पीस दे जो लेके सिल बट्टा।
बट्टा।
एक बार मिलकर बजा दीजिए, जनता को पीस दे जो लेके सिल बट्टा, जनता को पीस दे जो लेके सिल बट्टा। गुरुजी ने जब ये उसके छंद सुने तो गुरुजी ने एक उत्तर उसे दिया, वो उत्तर सुन लीजिए और काव्य पाठ का विराम। ओ उत्तरों को सुनकर गुरुजी ने कहा, प्यारे डाकू छवि राम सिंह की छवि बनेगा तू।
हम्म।
आनंद आ रहा है सर। ओ उत्तरों को सुनकर गुरुजी ने कहा, प्यारे डाकू छवि राम सिंह की छवि बनेगा तू, रात दिन जल कर आग को उगल कर रोशनी बिखेरता हुआ रवि बनेगा तू, तेरी सांसें जिसके धुएं से घुटने लगेंगी, ऐसे किसी शब्द यज्ञ की हवि बनेगा तू, चोर डाकू सेठ वे डकैत यदि ना बना तो तुझे वरदान देता हूं कवि बनेगा तू, तुझे वरदान देता हूं कवि बनेगा तू, तुझे वरदान देता हूं कवि बनेगा तू।
हम्म। कभी बनेगा तू। वाह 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 वाह।